नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चल रही तो उसके अंदर lyka labs का भी क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है आज के दिन में। तो उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए lyka labs के बारे में आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। फार्मास्यूटिकल के प्रोडक्ट, Pharma, फार्मास्यूटिकल्स के फार्मूलास एंड एपीआई के लिए जो लैब के अंदर जो बनते हैं फार्मास्यूटिकल्स के, तो उसका वेरिएंट को बनाते हैं, प्रोनियंस बनाते हैं, ठीक है ना, एपीआई अक्रॉस। तो लैब के अंदर जो काम होता है, यानी कि किसी मेडिसिन के लिए क्या इंग्रेडिएंट डालने चाहिए, क्या वो वजह होनी चाहिए उसके अंदर, तो लैब्स की जरूरत होती है। उस तरह के lyka labs, उनका इस तरह का काम है। Lyka labs basically pharmaceutical sector की कंपनी, तो ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं, आप इसके काम से समझ सकते हैं। तो अब चलती है इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा रहा उसके बारे में बात करते हैं। तो अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए आज अब बाईस जनवरी और अभी रात के साढ़े आठ नौ बज रहे हैं बेसिकली। तो देखिए इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था वो आउटकम निकल के आया था मार्केट बंद होने के बाद, सात दिन के साढ़े तीन बजे के बाद जब मार्केट बंद हो गई तो उसके बाद इसका रिजल्ट आया। अब रिजल्ट के बाद इसमें कैसा इंपैक्ट देखने को मिला कल के दिन में, वो थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन हो जाएगा। तो इसकी देखिए दिसंबर क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की टोटल इनकम आई है, ये लैक्स के अंदर इनकी इनकम है, टोटल इनकम आई है दो हज़ार आठ सौ पिचासी लाख की। लास्ट क्वार्टर में इनकी इनकम थी दो छः हज़ार पाँच सौ सतासी लाख की और लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार नौ सौ तीस लाख की। तो ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है हमारे को, बट क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखेंगे तो सेल में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है हमारे को, मोटा मोटा अस्सी परसेंट डाउनफॉल देखने को मिल रहा है सेल के अंदर। देखिए लास्ट क्वार्टर सेल थी छः हज़ार पाँच सौ सतासी, वो घट के हुई है दो हज़ार आठ सौ पिचासी और लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार नौ सौ नब्बे, वो बढ़ बढ़ के हुई है दो हज़ार आठ सौ पिचासी। तो basically year year wise sale में इजाफा देखने को मिला, but quarter quarter wise sale में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। अब थोड़ा इनके एक्सपेंस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में इनको एक्सपेंस हुआ दो हज़ार दो सौ सत्तानवे और लास्ट, लास्ट क्वार्टर में एक्सपेंस था दो हज़ार आठ सौ बयालीस और लास्ट ईयर था दो हज़ार दो सौ सतासी। तो ईयर ईयर वाइज एक्सपेंस बस थोड़ा सा बढ़ा है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज एक्सपेंस में कमी देखने को मिल रही है, but year year wise expense थोड़ा सा बढ़ा है। अब देखिए ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे तो इनको ऑपरेशन प्रॉफिट हुआ है इस क्वार्टर में पाँच सौ अट्ठासी लाख का और लास्ट ईयर में लास्ट क्वार्टर में था तीन हज़ार सात सौ चवालीस लाख का और लास्ट ईयर था तीन सौ सत्तावन। तो ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो सेल प्रॉफिट में इजाफा देखने को मिला है, तीन सौ सत्तावन से बढ़ के पाँच सौ अट्ठासी हो गया था और क्वार्टर क्वार्टर में देखेंगे तो तीन सौ तीन हज़ार सात सौ चवालीस से घट के पाँच सौ अट्ठासी। तो बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिल रहा है हमारे को, तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिल रहा है हमारे को, ठीक है।
ये देखिए जो सेल देखिए ना लास्ट क्वार्टर लास्ट सितंबर के अंदर, तो ये कोविड के चलते सेल देखने को मिली थी हमारे को, क्योंकि कोविड के चलते लैब्स का जो डिमांड बढ़ी थी, लैब्स के प्रोडक्शन, क्योंकि हर तरह से कोविड की वैक्सीनेशन को लेकर किसी न किसी लेकर जो इतने सारे ब्लड टेस्टिंग होते हैं उनके बल, बल चलते हुए इस तरह से इनकी सेल में इतना बड़ा इजाफा देखने को मिला था। बट अब नॉर्मल जैसे जैसे नॉर्मल हो गया तो वैसे वैसे सेल में कमी देखने को मिल गई है। तो बस यही वजह है इस क्वार्टर में सितंबर सितंबर क्वार्टर के अंदर सेल ज़्यादा देखने को मिली थी रेवेन्यू से, और दिसंबर में कम मिल रही है, बस यही वजह है, ठीक है ना। तो पैनिक नहीं होना हम लोगों को, तो हम लोगों को तो बस बेसिकली समझना। अब देखिए नेट प्रॉफिट की बात करेंगे, इस क्वार्टर में नेट प्रॉफिट है पाँच सौ सड़सठ, तो लास्ट लास्ट क्वार्टर में था दो हज़ार नौ सौ इक्यासी और लास्ट ईयर था तीन सौ छः। तो देखिए ईयर ईयर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो प्रॉफिट अच्छा खासा जनरेट किया और सेल में भी अच्छा खासा इजाफा देखने को मिला है। देखिए वेरिएंट आया था कोविड के चलते हर किसी सेक्टर को, किसी को लॉस हुआ किसी को प्रॉफिट हुआ। फार्मास्यूटिकल सेक्टर को, मेडिकल सेक्टर को प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हुए हैं और बाकी और अदर सेक्टर को डाउनफॉल देखने को मिला था। तो अब उसका इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के अंदर सबके देखने को मिल रहा है। अब देखिए बेसिक जो अर्निंग पर शेयर इस क्वार्टर में आया one point ninety seven, last quarter में था टेन पॉइंट थर्टी एट और लास्ट ईयर था वन पॉइंट जीरो एट। तो ईयर ईयर वाइज ईपीएस में इजाफा देखने को मिला, क्वार्टर क्वार्टर वाइज डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो डाउन की तो वजह मैंने आपको बता दी, बाकी ऐसा कुछ कोविड के चलते इन्होंने बताया है कि कोविड के चलते lyka labs को इतना बेनिफिट होता है, ये सब चीज़ उन्होंने एक्सप्लेन करा अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के अंदर। अब चलते हैं इसके थोड़ा सा मार्केट का समझते हैं। देखिए इसका मार्केट कैप है छः छः सौ अड़सठ करोड़ रुपए का, स्टॉक पी चल रहा इलेवन पॉइंट टू का, स्टॉक आर ओ सी चल रहा है नाइन पॉइंट एट्टी परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी सेवन पॉइंट सिक्सटी नाइन की है, डिविडेंड कंपनी नहीं देती है, फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की है। अब कंपनी ने क्या करा, कंपनी ने क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट अच्छे थे, कंपनी ने एक अच्छी चीज़ करी, कंपनी ने अपना कर्जा दिन देने के तिरपन से घट के थर्टी सिक्स डेज पे चली गई है। अब इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं थोड़ा सा हम इसका। तो अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका दिसंबर के अंदर प्रमोटर की होल्डिंग सेम, प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, ठीक है। डी I F I S ने अपनी होल्डिंग कम करी है। लास्ट क्वार्टर में एफ I S की होल्डिंग टू पॉइंट जीरो सेवन थी, वो घट के हुई है वन पॉइंट थर्टीन, और डी I S ने भी अपनी होल्डिंग घटाई है वन पॉइंट एट्टी फाइव से घट के जीरो पॉइंट फोर्टी सेवन, और पब्लिक ने अपनी होल्डिंग घटाई है तो सेवेंटी सिक्स से पब्लिक की होल्डिंग बढ़ी है, सेवेंटी एट हो गई है। तो देखिए नेगेटिव पॉइंट तो हमें बहुत सारे देखने को मिल रहे हैं। ये रिजल्ट में क्वार्टर क्वार्टर वाइज सेल में कमी देखने को मिली है, ईयर वाइज अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, बट वहीं डी आई से और एफ आई ने अपनी होल्डिंग घटाई है, ये भी एक नेगेटिव पॉइंट देखने को मिल रहा है हमारे को। अब चलते हैं आज के दिन इसका ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा वो देखते हैं सबसे पहले। तो आज ये साढ़े तीन परसेंट तेजी के साथ ये बंद हुआ आज के दिन में। तो आज ये ओपन होता दो सौ बयालीस पे पचानवे पैसे पे, हाई मारा दो सौ बयालीस पे पचानवे, लो मारा दो सौ तीस रुपये का, फिफ्टी टू हाई है दो सौ सड़सठ रुपये का, इसका फिफ्टी टू लो है इक्कीस रुपये पचहत्तर पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमें दो परसेंट रिटर्न दिया माइनस में, वन मंथ के अंदर अभी तक इसने एक परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक इसने हमारे को दो सौ चौरासी रिटर्न दिया पॉजिटिव में। ईयर टू डेट के अंदर भी इसने पाँच परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। अब चलते हैं चार्ट को अकॉर्डिंग कैसा रिजल्ट रहने वाला है। देखिए यहाँ पे ना अपर सर्किट लगे हैं यहाँ पे दवा दव। तो अब देखिए अपर सर्किट क्यों लगे थे, क्योंकि सितंबर के जब रिजल्ट आया था अक्टूबर के बाद इसमें अच्छे खासा अपर सर्किट लगे। अब मेरा मानना है यहाँ से अगर आपके पास है तो इसमें फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी है। यहाँ से मुझे लगता है यहाँ लोअर सर्किट की तैयारी तैयारी हो रही है, क्योंकि देखिए करेक्शन नहीं हुई इस बीच में शेयर के अंदर। करेक्शन क्यों नहीं हुई, क्योंकि इतना खतरनाक रिजल्ट देखने के बाद हर किसी को लगा ये बहुत तेजी के साथ ये आउट परफॉर्मिंग नेक्स्ट क्वार्टर में करेगा। सेकंड क्वार्टर का जो रिजल्ट आता उसका आउट परफॉर्मिंग ऐसे देखने को मिलेगा हमारे को। तो थर्ड क्वार्टर में भी सेम वेरिएंट देखने में, बट थर्ड क्वार्टर में सेल में कमी देखने को मिल गई। तो अब कल से अपर सर्किट लगने की उम्मीद पूरी पूरी है मेरी। मेरा मानना है अब आपको यहाँ से फ्रेश बाइंग नहीं करनी। मुझे यहाँ से अब ये सौ रुपये तक के लेवल ईजी दिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे करेक्शन यहाँ पे करेक्शन बिल्कुल नहीं हुई है। अपर सर्किट के बाद शेयर एकदम से अप ट्रेंडिंग की तरफ गया है। तो यहाँ से तो मुझे लगता है बस ये एरिया है तो सेल अप थी, बट जो पहले क्वार्टर पिछले अक्टूबर में अक्टूबर के बाद से इसमें अपर सर्किट लगे हैं तो डेफिनेटली अब लोअर सर्किट की तैयारी इसके अंदर। तो आप लोगों को फ्रेश बाइंग नहीं करनी, अगर आपके पास है तो उसे निकल जाइए, अभी बिल्कुल फ्रेश बाइंग नहीं करनी है, ठीक है ना। मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप सहमत होंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.